Hello Students, मैं अर्चना खंडीलवाल पिछली वीडियो में मैंने आप लोगों को नॉमन क्लेचर पढ़ाया था। नॉमन क्लेचर के रूल्स पढ़ाया थे और नेचिरल क्लासिफिकेशन पढ़ाया था। और classical और taxonomic hierarchy के बारे में मैंने आप लोगों को बताया था आज हम species के बारे में पढ़ेंगे जाती क्या होती है जाती जन्तुओं और पौधों के वरगी करण की प्रारंभिक एकाई होती है और उस vicious रूप के लिए परियुक्त होती है जिसमें कुछ निश्चित आकारे की कार अंशिक लक्षन पाए जाते हैं इस शब्द की परिभाषा अलग-अलग समय पर बदलती रही है लेकिन जाती की परिभाषा के लिए तीन साइंटेस्ट ने अपने व्यूज दिये थे सबसे पहले जोन रेज ने विभिन जातियों को की पहचान जो है वो जो पहचान की थी वो की थी population of hybrid animals के according उन्होंने जाती की पहचान की थी तो जौनरी ने कहा था कि वे सब जन्तु जिनकी उत्पत्ती एक ही तरह के parents करते हैं एक ही जाती के सदस्य होते हैं नीनियस और कुछ दूसरे scientist ने जातियों का निर्धाराण केवल उनकी संरचना के आ from natural conditions में परस पर sexual reproduction करते हुए या inter-beading द्वारा अपने ही जैसी जनन्षम संताने उत्पन करने वाले जन्तु एक ही जाती के सदस्य होते हैं तो खास बात क्या है इस definition में अपने ही जैसे जनन्षम संताने उत्पन करना करते हैं तभी वो उस जाती के सदस्य होते हैं तो जौ प्राणियों की समस्टी के आधार पर दी और यही modern concept of species पर आधारित है जो संकरन प्राणियों की समस्टी में जीन फ्लो होने के कारण जाती के किसी भी भाग में प्रकट होने वाले आनवांशिक परिवर्तन अंत में उसी जाती के ही किसी अन्य संतती में प्रकट हो जाते हैं तो इस तरह से जो पूरी जो population की जो प्रवरती है वो एक साथ विकास करने की होती है तो आधुनिक विचार धारा के अनुसारिया modern biological species concept के जो है लक्षण होते हैं कौन कौन से लक्षण है कि हरे एक जो जाती है या community है उसका अपना एक genetic unit होती है अपना एक ecological unit होती है और एक उनकी अपनी community जो है reproductive unit होती है उनकी अपनी एक community जो है वो होती है genetic unit में जो प्रत्य एक species में free gene flow के प्रवाहा के अतरिक एक सामान्य gene pool भी होता है means gene free gene flow होता है और एक gene pool उनके अंदर पाया जाता है तो हर एक जाती जो है अपने वात्तावरान के अनुसार व्यवस्थित होने की प्रक्रिया में रहती है means वो जिस तरह के environment को adopt कर लेते हैं उसी तरह के environment में वो रहते हैं हर एक जाती का अपना एक ecological niche या पारिश्थिति के निकेत होता है जिसका उपयोग अन्य दूसरी जातियां नहीं करती है means हर एक जाती जो है अपने ही तरह के environment में रहती है तो दूसरी जातियां ज़रूरी नहीं है कि वो उसी तरह के environment में रहें और प्रतेग जाती में नई पर्ण करने की शमता होती है तो प्रतेग जाती में चाहिए तो हम डायरेक्ट कहां या इंडायरेक्ट ली कहां से प्रतेग प्रणूर्व शूप में संबंदित जातियां के साथ जीन विन में को रोकने की शमता भी पाए जाती है जिसको की हम isolation कहते है तो हर एक जाती की जिन मेंच की ज्ञाव पूल होता है कि जीन पूल होता है जिसमें की उनके जीन कॉल करते रहते हैं नौ जाती के aanud मेंट्स क्या है घटक कौन-पॉब् her हैं जाति के Components जाती जो है आवासिय वा पारिष्थि के वरियताओं के कारण जातियां बलकि कुछ एक निश्चित शेत्र में रहती हैं तो वह इस्टानिय जो है इस्थानिय शेत्र में की पाई जाती है तो तो किसी भी जाती कि जो इस्थानिय समिस्ट्री होती है जो लोकल पॉपुलेशन होती है उसको डीम कहते हैं तो यह डीम जो है ऐसे हैबिटेट्स में रहते हैं जहां उनके जीने के लिए अनुकूलन दशाएं होती हैं जब डीम एक दूसरे के साथ में काफी लंबे समय तक अलग रह में जीन फ्लो नहीं हो पाता है वो अलग हो जाते हैं तो इस तरह के अलग समुहों को सब इस्पीशीज कहते हैं तो मेयर ने 1942 में जो सब इस्पीशीज की उपजाती जी की परिभाशा दी वो यह थी कि जाती के भौगलिक एक ऐसा उपविभाग जो उसी जाती के अज्वा अन्य उपविभागों से अनौवान शिक वर्गी की अरण हो उसे हम उपजाती कहते हैं तोब मतलब है कि उस्पीशीज उइन से वह किसी तो यूजवली जब भी कहीं भी कोई Species बनती है, यह सब पहले इंटर वीडिंग करती है, परन्तो जब एक उपजाती अन्य उपजाती है जो उनकी parental जो species होती है उसके साथ मैं संकरन करना या hybridization करना बंद कर देती है तो वो एक उपजाती बन जाती है तो जाती की जो concept है उसमें तीन concept दिये गए हैं कौन कौन से है एक typological species है दूसरा nominalistic species है और तीसरा biological species concept है now typological species concept क्या होता है typological concept species है इसमें एक जो collector है वो उनमें से एक specimens के द्वारा जो है पूरी जाती का वर्णन करता है means specimens एक select कर लेते हैं जैसे कि हम lab में देखते हैं एक specimens select कर लेते हैं और हम यह मानते हैं कि उस फाइलम वर्ग और क्लास के जो बाकी specimens है उसके जैसे भी हो जाते हैं तो एक specimens द्वारा के आधार पर उस जाती का वर्णन किया जाता है तो इस तरह से इसको हम क्या कहते है अन्य प्रजातियों के ऊपर भी प्रेकाश डालता है उनका प्रतिनिद्व जो है वो करता है लेकिन इस ट्राइप लॉजिकल जो इस पैसिमेंस concept था इसमें कई सारी problems थी इस सबसे वड़ी जो बात थी कि इसमें जो जाती की अवधारना को यह पूरी तरह से इस पस्ट नह होना या किसी जंतू के विभिण जो विकास की अवस्थाएं होती है उसमें एक जैसा ना होना और किसी किसी जाती के अंदर पॉली Maorphism भी पाई जाति है तो उनका होना एक ही जाती के दो लिंगों में सेक्ष्ण ले मौर्फीस्म का पान पाया जाती अवा कुछ Iska नाभा प्राय कोई भिन्दता नहीं होती है परन्तु यह आपस में रिप्रोड़क्शन नहीं करती है वो देखने में सब एक जैसी लगती है लेकिन उनके अंदर जो है जेनेटिकली डिफरेंस होते हैं जिसकी वह से वह रिप्रोड़क्शन नहीं कर पाती है तो इस तरह से जो सम शावाग का विकास हुए बिना ही उनके जो प्रेजन नंग होते हैं उनका विकास हो जाता है जिसको की तारफ एनो जनेसिस यह पीडोजनेसिस इसको कहा जाता है for example exolutal larva तीसरा है दूसरी जो है नॉमेलेस्टिक इस्पेशीज कॉंसेप्ट नॉमेलेस्टिक इस्पेशीज कॉंसेप्ट के कॉंसेप्ट में साइंटिस्ट के अकॉर्डिंग ये मानना है कि प्रकृति ने मात्र इंडिविज्वल्स ही पैदा किया मीन्स हर एक अपने आप में एक जाती है प्रकृति ने कोई जाती नहीं बनाई है और यह जाती जो है मनुष्य की परिकल्पना है थर्ड जो कॉंसेप्ट है वो है बायलोजिकल इस्पिशीज कॉंसेप्ट जिसको की मौडर्न इस्पिशीज कॉंसेप्ट भी कहते हैं क्यूंकि 1750 के पश्चाथ ये अपने अस्तित्व में आये थी इस कॉंसेप्ट के अकॉर्डिंग जाती जो है वो सम्रूपी जन्तूओं का सम्हू नहीं है बलकि इसका निर्धारान मात्र प्रारूप के आधार पर भी नहीं किया गया है अपितू जन्तूओं के व्यवहार्य कुद्धिक जर्चाथं के और आधार पर ये श्वर्ण किया गया है ना ही उनगे इनक्त्रचन दिखने के ऑधार पर वर्ण किया गया है बलकि उनकी जो ऑन्याट्रwyddवी उनकी फिस्योलोजी कैसी है उनकी सेलुलेर स्पीजिशिश जैनिटिकली कैसे इस आधार पर उनको किया गया है तो इस कल्पना संकल्पना के अकॉर्डिंग जाती प्राक्राइटिक रूप से आपस में प्रेज्णन कर सकने वाले जनतुओं का समूह होता है जो की अन्य में रिजन होता है उनके रेप्रोडक्टिव एंदर मोड़ा है जो लेकिन उनकी जो संतान है इस पेदा होती था Now Types of species, क्या तरह की species होती है, जैसे की A. Gamma species वे सभी जाती हैं, जिनमें Alangic poisoning होता है, जिनमें की Alangic poisoning होता है, जिनकों की हम biological species भी इनको हम बोलते हैं, Sympatric species अची species जो दो या दो से अधिक जाती हैं, जो एक ही इस्थान पर पाई जाती हैं, Allopatric species दो या दो से अधिक जाती हैं जो भिन भिन आवासों को या विभिन जो geographical conditions में एकोलोजी में रहती हो विस्थानिक जाती हैं या Allopatric species उनको कहते हैं Synchronic species ऐसी सभी species सभी जाती हैं जो एक ही काल में पाई जाती हैं Synchronic species कहलाती है Allopatric species जो रचनात्मक रूप से तो समान होती है परंतु दो पास-पास के शेत्रों में ये पाई जाती है And Paleo species ऐसी जाती हैं जो प्रत्वी पर किसी पहले प्रेजेंट थी लेकिन आज वो जीवाश में या Fossils के रूप में प्रेजेंट हैं उनको हम पुरा जाती उनको कहते हैं Polytypic species ऐसी species जिनकी एक या एक से अधिक सब species उपास से थों उनको हम Polytypic species कहते हैं And Neonautical species वे सभी जाती हैं जो आज कल प्रेजेंट हैं उनको हम Neonautical species उनको हम कहते हैं तो यह chapter आज आपका यहीं खतम होता है Thank you